वाली हूँ कि बालों के टूटने को हम किस तरह से रोकें, किस तरह से हमें Hair Wash करना चाहिए, किस तरह से हमें अपने बालों पर तेल लगाना चाहिए ताकि हमारे बाल बिल्कुल ही हेल्दी रहें, बाल हमारे काले, घने और मजबूत रहें। बहुत से व्यूअर ने मुझसे कमेंट करके पूछा था कि मेरी बेटी के बाल इतने अच्छे कैसे हैं दोस्तों, तो आज सारे tips and tricks share कर रही हूँ जिससे हेयर फॉल की समस्या बिल्कुल ही रुक जाए। तो सबसे पहले दोस्तों आपको बालों को सुलझाने के लिए हमेशा मोटे दांत वाली कंघी का इस्तेमाल करना है, जिससे कि हमारे बाल कम टूटेंगे और बालों का झड़ना भी रुक जाएगा। तो इस तरह से पहले आप बालों को सुलझा लें। जब भी आपको शैम्पू करना है, शैम्पू करने से पहले आपको बालों को सुलझा लेना है। उलझे हुए बालों में कभी भी शैम्पू ना करें। शैम्पू में क्या मिक्स करना है दोस्तों, इसके मैंने दो से तीन वीडियो शेयर किए हैं। आप चाहे तो एलोवेरा मिक्स कर सकते हैं शैम्पू में ताकि बाल आपके हेल्दी रहें। कोई भी शैम्पू लें जो भी आप इस्तेमाल करते हैं, कोई भी हर्बल शैम्पू आप ले सकते हैं। शैम्पू की क्वांटिटी आपको आपके बालों की लंबाई के अकॉर्डिंग लेना है। बाल बहुत ज्यादा लंबे हैं तो तीन चम्मच शैम्पू काफी होता है, छोटे बाल हैं तो दो चम्मच शैम्पू भी काफी होता है। तो शैम्पू डालने के बाद दोस्तों आपको इसमें मिलाना है थोड़ा सा पानी। आप ये कह सकते हैं जितना शैम्पू लिया है उससे डबल आपको पानी डालना है और खूब अच्छी तरह से इसे मिक्स करना है। तो जब भी शैम्पू करें दोस्तों, कभी भी सूखे बालों में शैम्पू ना करें, आपको बालों को गीला करने के बाद ही शैम्पू करना है। तो शैम्पू में मैंने डबल पानी मिला दिया है, बहुत अच्छी तरह से इसे आप मिक्स कर लें। जितनी अच्छी आप बालों की केयर करेंगे दोस्तों, उतना ही हेयर फॉल की जो समस्या है वह रुकेगी और बाल हमारे अच्छे घने मजबूत होंगे और साथ ही साथ हमारे बाल लंबे भी होंगे। हम सबकी चाहत होती है कि हमारे बाल काले घने लंबे मजबूत हों और बालों का सुंदर होना भी जरूरी है। हमारी सुंदरता बालों पर ही निर्भर करती, बाल सुंदर हैं तो हम बहुत ही सुंदर लगते हैं, इसलिए बालों की केयर जरूर करें। तो शैम्पू तैयार है, आप इस शैम्पू में एलोवेरा भी मिक्स कर सकते हैं। तो किस तरह से शैम्पू करना है दोस्तों, सही तरीका क्या है? सबसे पहले तो आपको बालों को पूरा गीला करना है। सूखे बालों में कभी भी रगड़ कर शैम्पू ना लगाएं, नहीं तो हेयर फॉल बढ़ने लगता है। तो ये देखिए इस तरह से जिसमें मैंने शैम्पू को घोला था वो कटोरी मेरी कांच की थी दोस्तों, इसलिए मैंने यहाँ पर प्लास्टिक का बड़ा कटोरा लिया है ताकि लगाने में मेरी बेटी को आसानी हो। थोड़ा थोड़ा करके शैम्पू जिसे हमने पतला कर लिया, धीरे धीरे आपको बालों में डालना है। ये देखें पूरे बालों में, कनपटी के पास, कानों के पीछे, बालों के पीछे धीरे धीरे करके डालते जाएं, खूब अच्छी तरह से मलते जाएं, थोड़ा सा हल्का सा मसाज करते हुए ही आप इसे लगाएं।
ताकि हमारा स्कैल्प है बिल्कुल क्लीन हो सके। अगर हमारा स्कैल्प अच्छा होगा, बिल्कुल साफ सुथरा होगा, किसी तरह का इन्फेक्शन नहीं होगा दोस्तों, तो हमारे बाल हेल्दी रहेंगे। कई बार हमारे बालों में बहुत ज़्यादा तेल का जमाव हो जाता है, उसके कारण भी हमारे बाल टूटने लगते हैं। तो ऐसा नहीं कि शैम्पू लगाए और तुरंत ही पानी डाल दिया। शैम्पू लगाने के बाद आपको चारों तरफ अपने स्कैल्प में मसाज करना है। ये देखिए कुछ इस तरह से। बालों की लंबाई में भी अलग से शैम्पू ना लगाएं। ये देखिए ताकत से मसाज नहीं करना है दोस्तों, बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से बालों को इस तरह से दबाते हुए शैम्पू को नीचे लेकर जाएं। अगर बाल बहुत लंबे हैं दोस्तों, ये देखिए आप देख रहे हैं मैंने अलग से शैम्पू नहीं लिया है और उसी शैम्पू को मैं बालों के नीचे दबाते हुए नीचे तक के लेकर जाना है आपको। तो इससे क्या होगा, बाल हमारे जो टूटने की समस्या, कई बार आपने देखा होगा जब भी हम सिर धोते हैं, Hair Wash करते हैं, उस दिन हमारे बाल बहुत ज़्यादा टूटते हैं। तो इसका कारण यही है कि हम गीले बालों को बहुत ज़्यादा रगड़ते हैं। रगड़ना नहीं है, हाथों से सिर्फ दबाना है। जैसे आप देख रहे हैं ना, मेरी बेटी आपको इस तरह से दबा कर दिखा रही है। तो जितनी अच्छी केयर करेंगे उतने हेल्दी हमारे बाल रहेंगे और बालों की समस्या से हमें छुटकारा मिलेगा। बालों का टूटना बंद होगा, दो मुंहे बालों की समस्या से भी आपको राहत मिलेगी और साथ ही साथ हमारे बाल सिल्की और शाइनी बने रहेंगे, उनमें चमक बनी रहेगी। एक जो बालों की सुंदरता होती ना, वो दोस्तों बोलते हैं कि अरे वाह क्या चमकदार बाल हैं, बिल्कुल वैसे ही बाल रहेंगे। तो ये सही तरीका है शैम्पू लगाने का। उसके बाद आप इस तरह से मसाज करें, फिर आप Hair Wash कर सकते हैं। तो इससे क्या होगा दोस्तों, अगर डैंड्रफ होगी तो डैंड्रफ की समस्या भी हल होगी। तो जितनी अच्छी आप केयर करेंगे बाल हमारे उतने अच्छे रहते हैं और स्टार्टिंग से ही बालों की अगर केयर की जाए तो बाल हमारे अच्छे रहते हैं। और इस तरह से आप देख रहे हैं कितने हल्के हाथों से ही मेरी बेटी आपको शैम्पू लगाकर दिखा रही है दोस्तों। तो इसीलिए शायद स्टार्टिंग से ही उसके बाल इतने सुंदर हैं, इतने अच्छे हैं। बहुत से वीडियो में मैंने अपनी बेटी के बाल दिखाए हैं दोस्तों, किस तरह से वो ऑयलिंग करती है, इसका वीडियो भी शेयर किया है। तेल लगाने का सही तरीका भी हमें पता होना चाहिए दोस्तों। ना हमें रगड़ रगड़ कर तेल लगाना चाहिए और ना ही बहुत ज़्यादा रगड़ कर हमें शैम्पू करना चाहिए। ये काम हमें हल्के हाथों से ही करना चाहिए, क्योंकि बाल जब हमारे गीले हो जाते हैं तो बाल हमारे जड़ से थोड़े नाजुक हो जाते हैं। इसलिए इस समय हमें बहुत ज़्यादा हल्के हाथों से ही काम करना चाहिए ताकि बालों का टूटना रुक जाए। इस तरह से आप Hair Wash करेंगे ना दोस्तों, तो आप देखेंगे आपके बहुत कम बाल टूटेंगे, पाँच छह बाल, आठ दस बाल से ज्यादा नहीं टूटेंगे। कई बार नहीं तो आपने देखा होगा बहुत ही गुच्छे में हमारे बाल टूटते हैं। तो पूरे बालों की लंबाई में उसी शैम्पू को नीचे करते हुए आपको हल्के हल्के हाथों से दबाते हुए धोना, रगड़ना बिल्कुल नहीं है। जितना ज्यादा हम दोनों हाथों से रगड़ते हैं ना दोस्तों, अगर ताकत से हम रगड़ते हैं तो दो मुंहे बाल की समस्या बढ़ती जाती है।
तो ये देखिए, तो ये तो शैम्पू का तरीका हो गया दोस्तों। उसके बाद आप Hair Wash कर सकते हैं। और जब भी आप Hair Wash करें दोस्तों, वैसे तो हम लोग नल के पानी से ही Hair Wash करते हैं, जो सादा पानी हमारे नल पर आता है, परंतु आखिरी में आप चाहें तो पीने का जो हमारा पानी होता है ना, फिल्टर वाटर, उससे आखिरी में आप Hair Wash जरूर करें। एक मग, एक बड़ा मग भर भरकर आप पीने का पानी, फिल्टर वाटर, चाहे आरओ का हो या आपके यहाँ एक्वागार्ड लगा हो, किसी का भी पानी जरूर डालें आखिरी में, ताकि हमारे बालों में फिल्टर वाटर लगा रहे। नहीं तो कई बार हमारे बाल बहुत ही ज़्यादा ड्राई हो जाते हैं, सूखे से हो जाते हैं। और शैम्पू को निकालना बिल्कुल ना भूलें, बिल्कुल भी शैम्पू हमारे बालों में नहीं रहना चाहिए। बहुत अच्छी तरह से पानी डालते हुए आपको हेयर को वॉश करना है। शैम्पू का बिल्कुल भी अंश बालों में नहीं होना चाहिए। सप्ताह में दो बार तो जरूर Hair Wash करें दोस्तों, नहीं तो कई बार बालों में बहुत ज़्यादा गंदगी होती है, डर्ट होती है, बहुत ज़्यादा ऑयल जम जाता है, उससे भी हेयर फॉल की समस्या बन जाती है या हेयर फॉल होने लगता है। पानी यहाँ पर मैंने हल्का गर्म लिया है, बहुत ठंड का मौसम है, परंतु आपको बहुत ज़्यादा गर्म पानी, हॉट वाटर नहीं लेना है, आपको सिर्फ वार्म वाटर ही लेना है, ठंडा पानी भी ना लें। अब कंडीशनर की बात होती है दोस्तों, वैसे तो हमें ज़्यादा कंडीशनर नहीं यूज़ करना चाहिए। कभी भी जो कंडीशनर लगाते हैं दोस्तों, उसे आपको स्कैल्प पर नहीं लगाना, आपको सिर्फ अपने बालों की लंबाई पर लगाना है, क्योंकि कंडीशनर में भरपूर मात्रा में केमिकल होता है और वह केमिकल हमारे स्कैल्प पर जाता है और बहुत ज़्यादा साइड इफेक्ट होते हैं, बल्कि हेयर फॉल की परेशानी बढ़ने का डर रहता है। बालों की लंबाई में लगाएं। वैसे हमारे यहाँ मेरी बेटी बहुत कम कंडीशनर का यूज़ करती है, परंतु आप लोगों को वीडियो में दिखाना था कि कंडीशनर का इस्तेमाल कैसे किया जाता है, सिर्फ इसलिए ही मैंने यहाँ पर ये क्लिप बनाई है, आप लोगों के लिए ही बनाई है। तो आप देख सकते हैं स्कैल्प पर कंडीशनर को बिल्कुल नहीं लगाया है, सिर्फ बालों की लंबाई पर लगाया है। कंडीशनर लगाकर आपको कम से कम चार से पाँच मिनट तक ऐसे ही रखना है, फिर Hair Wash करना बिल्कुल ना भूलें। साफ पानी से आप बालों को धोना बिल्कुल ना भूलें, ताकि कंडीशनर का कोई भी चीज़ बिल्कुल भी आपके बालों में लगा ना रहे। तो इस तरह से शैम्पू करेंगे दोस्तों तो आपके बाल बहुत ही हेल्दी रहेंगे, हेयर फॉल की समस्या बिल्कुल ही रुक जाएगी। तो बहुत अच्छी तरह से पानी से भी बालों को धो लिया है, बाल बिल्कुल साफ हो चुके हैं, बिल्कुल ना शैम्पू है ना कंडीशनर है बालों में। हल्के हाथों से दबाते हुए आपको बालों को सुखाना है, पानी को निचोड़ना है, ड्राई करना है बालों को। ये देखिए ऐसे मुट्ठी बांध के जैसे हम करते हैं ना दोस्तों, मुट्ठी बांध कर, करते हुए ही एक्स्ट्रा पानी को आपको निकालना है। उसके बाद किसी भी कॉटन का जो टॉवेल होता है उससे आप अपने बालों को लपेट सकते हैं। आखिरी में जैसा मैंने बताया फिल्टर वाटर से आपको धोना है, तो जिसके यहाँ जितना भी पीने का पानी है, ये फिल्टर वाटर है दोस्तों, जिसे मैंने थोड़ा सा गर्म कर दिया था क्योंकि बहुत ज़्यादा ठंड का मौसम है तो सर्दी ना हो इसलिए। और बस ये फिल्टर वाटर से धोने के बाद बालों को थोड़ा सा थपथपा लें, फिर आप टॉवेल लपेट सकते हैं।
ये देखिए, कोई भी कॉटन का टॉवेल ले लें और बालों को अब आप हल्के हाथों से, टॉवेल भी आपको टाइट नहीं बांधना, यदि टाइट बांधेंगे दोस्तों तो बाल बहुत ज़्यादा झड़ेंगे, टूटेंगे, गुच्छे में बाल निकलेंगे। बिल्कुल हल्का हल्का था 10 मिनट बांध कर रखें। 10-15 मिनट बांधने के बाद अपने आप पानी थोड़ा कम हो जाएगा दोस्तों। जब 80% आपके बाल सूख जाएं, बिल्कुल नेचुरल तरीके से जब ड्राई हो जाएं, उसके बाद ही आप मोटे दांत वाली कंघी से बालों को सुलझाएं ताकि बाल ना टूटे। बालों को पहले नीचे की तरफ से सुलझाएं, थोड़ा सा लूज पकड़कर सुलझाएं ताकि बाल जो अभी गीले हैं वो टूटने ना पाए। तो इस तरह से केयर करेंगे तो बाल हेल्दी रहेंगे। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा, इन्फॉर्मेशन कैसी लगी, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, साथ ही साथ मेरे चैनल Tips Theatre को सब्सक्राइब जरूर करें और इस सारे टिप्स एंड ट्रिक को जरूर अपनाएं दोस्तों, आपको 100% रिजल्ट मिलेगा।